तो दोस्तों इस समय ntpc ipo कुछ ज़्यादा ही सुर्खियों में बना हुआ है, क्योंकि जिस हिसाब से इसका मार्केट में हाइप बना था जीएमपी को लेकर, लिस्टिंग गेन को लेकर, दोस्तों इस समय जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो इसका जीएमपी है एक परसेंट। तो दोस्तों ऐसे काफ़ी निवेशकों के दिमाग में ये है कि इस आईपीओ का फ्यूचर क्या है, इसमें हमें अप्लाई करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको क्लियर कर दूंगा। आपको मैं एक ऐसा आर्टिकल मैं आपको अभी आपके सामने रखूंगा जिसको आपके सामने मैं रीड करूंगा। जैसे ही आप उसको पढ़ेंगे आपको खुद समझ में आ जाएगा कि इस आईपीओ में आपको निवेश करना चाहिए या नहीं चाहिए। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि allotment का चांस कैसे बढ़ा सकते हैं आप इस आईपीओ में अगर आप अप्लाई करते हैं तो। ठीक है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि इस आईपीओ में अप्लाई करना है या नहीं करना है। चलो तो दोस्तों आप सबको पता ही है कि आज तक पर एक आर्टिकल पब्लिश है जहां पर लिखा गया है कि इस सरकारी सरकारी आईपीओ की खूब चर्चा है। सरकारी आईपीओ मतलब एनटीपीसी एक सरकारी कंपनी है जिसकी वजह से इसको एक इस सरकारी आईपीओ की खूब चर्चा हो रही है, ऐसा इन्होंने हेडिंग लिखा है। तैयार रखें चौदह हज़ार नौ सौ चार रुपये, ऐसे अप्लाई पर बढ़ जाएगा allotment का चांस। इन्होंने पूरा प्रोसेस बताया हुआ है। यहाँ से दोस्तों आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों आगे लिखा है कि ntpc green energy ipo का कुल साइज दस हज़ार करोड़ रुपए का है। यह कंपनी फ्रेश इशू के जरिए बानवे पॉइंट फाइव नाइन करोड़ शेयर सेल करेगी। वहीं इसके प्राइस बैंड की बात करें तो ntpc green energy ipo को शेयरों का प्राइस एक सौ दो से एक सौ आठ रुपये तय किया गया है। इसके एक लॉट में एक सौ अड़तीस शेयर रखे गए हैं। ये सारी चीज़ें तो आपको पता ही है दोस्तों। आगे लिखा है कि आगे आप लोग को मैं इसका आर्टिकल दे दूंगा, आप लोग पढ़ लीजिएगा। लेकिन दोस्तों मेन चीज़ आपको बताते हैं कि allotment का चांस कैसे बढ़ेगा। उससे पहले करती क्या है कंपनी, इसके बारे में जान लेते हैं। NTPC green energy limited NTPC limited की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है, है ना। मतलब इसकी पेरेंट कंपनी जो है एनटीपीसी है, आपको भी पता है। एनटीपीसी ग्रीन एक रिन्यूएबल एनर्जी कंपनी है जो जैविक और अजैविक मार्गों के माध्यम से परियोजनाओं को शुरू करने पर फोकस रखती है। इकतीस अगस्त दो हज़ार चौबीस तक कंपनी के पास छः राज्यों में सोलर प्रोजेक्ट से तीन हज़ार इकहत्तर मेगावाट और विंड प्रोजेक्ट से सौ मेगावाट की परिचालन क्षमता थी। कंपनी के पास कितने प्रोजेक्ट हैं तो आपको बता दें तीस जून दो हज़ार चौबीस तक कंपनी के पोर्टफोलियो में चौदह हज़ार छः सौ छियानवे मेगावाट शामिल थे, जिसमें दो हज़ार नौ सौ पच्चीस मेगावाट के प्रोजेक्ट्स और ग्यारह हज़ार सात सौ इकहत्तर मेगावाट का कॉन्ट्रैक्ट प्रोजेक्ट है। आगे लिखा है तीस जून दो हज़ार चौबीस तक कंपनी सात राज्यों में इकतीस रिन्यूएबल एनर्जी प्रोजेक्ट्स का निर्माण कर रही है, जिसकी कुल क्षमता ग्यारह हज़ार सात सौ इकहत्तर मेगावाट है। तो ये तो रहा कि कंपनी के बारे में। तो दोस्तों, और रही बात दोस्तों आपका एप्लीकेशन allotment chance का, तो इन्होंने लिखा है कि एप्लीकेशन की बात करें तो रिटेल कैटेगरी के अलावा निवेशकों को शेयर होल्डर कोटे से भी एप्लीकेशन का विकल्प मिलेगा, जिसमें allotment का चांस ज़्यादा होगा। यानी जिन निवेशकों के पास एनटीपीसी के शेयर होंगे वो शेयर होल्डर्स कैटेगरी में भी अप्लाई कर देंगे। मतलब आप दो तरीके से अप्लाई कर सकते हैं, आपको दो विकल्प मिल जाएगा। तो इससे आपका allotment का चांस बढ़ जाएगा और आपको एनटीपीसी इस आईपीओ में ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। दोस्तों अभी आपको जीएमपी पर ध्यान नहीं देना चाहिए, लेकिन इसके प्रोजेक्ट्स, इस कंपनी के बारे में आपको सोचकर ही इसमें तो आपको अप्लाई ज़रूर करना चाहिए। देखिए हम SEBI registered नहीं है, लेकिन हम आपको इतना तो ज़रूर पॉइंट्स रख सकते हैं कि जैसे आपने पुराने आईपीओ देखे हैं उससे ख़राब आईपीओ ये नहीं जाएगा। आपको भले ही अभी जीएमपी बहुत ही कम दिख रहा है, लेकिन आगे भविष्य में आपको इससे अच्छा प्रॉफिट हो सकता है अगर आपका allotment लग जाता है, आपको 138 शेयर मिल जाते हैं तो दोस्तों, है ना। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब आप लोग ज़रूर करिएगा। धन्यवाद।